नमस्कार, PGurus Hindi में आपका स्वागत है। मैं हूं श्री अय्यर और मेरे साथ जुड़ रहे हैं सुमित पीर जी। हम आज दो टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं। पहला, आपका चेहरा, आपका असली चेहरा, और दूसरा Poll of Polls क्या कह रहे हैं 2024 लोकसभा के बारे में। आइए मिलते हैं सुमित पीर जी से। सुमित जी, राम राम, राधे राधे, नमस्कार, कैसे हैं आप?
सर जय सिया राम, राधे राधे, सब महाकाल की कृपा, आपका आशीर्वाद है sir, all fine and good sir.
तो अब आपने जब टाइटल सजेस्ट किया तो मुझे एक गाना याद आ रहा था, आपका चेहरा माशाअल्लाह। तो अब उसके बाद तो आप कंप्लीट कीजिए, ये क्या हो रहा है यहाँ का, आपका गाना कहाँ जा रहा है?
सर सबसे पहले भगवान श्री गणेश का नाम लेते हुए शुभारंभ करते हैं। आज हम अपने जो हमारे व्यूअर्स हैं, दो चीजें कवर करेंगे और हमेशा की तरह लाइक शेयर सब्सक्राइब तो हेल्प चाहिए चाहिए, नहीं तो उसके बिना बात हमारी बनेगी नहीं, क्योंकि हमको दबाने वाले बहुत और चलाने वाले कम हैं। अब ये जितने भी चलाने वाले, इनका दायित्व बनता है कि हमें हमारे जो हमारा सफर है उसमें चलने में मदद करें। देखिए, आज पहला विषय हम उठाएंगे आपका असली चेहरा। देखिए, AAMAADMIPARTY अपने आप को कट्टर ईमानदार पार्टी कहती थी, AAMAADMIPARTY अपने आप को सेक्युलर पार्टी कहती थी, AAMAADMIPARTY अपने आप को हर चीज वो कहती थी और वो चीज का ढोंग करती थी जो वो कहीं दूर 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 तक नहीं है। चलिए, ये तो नॉर्मल सी बात है। ये मामला आज का है, ये आपको बता दूं, ये दिल्ली में खुल के सामने आया है और जगह है तिलक नगर। तिलक नगर वेस्ट दिल्ली में पड़ता है और काफी अच्छी सुंदर जगह तिलक नगर, और काफी, अ, मतलब इन अ वे डेंसली पॉपुलेटेड है, बहुत पुराने घर है, मतलब बहुत टाइम से लोग वहां रह रहे हैं, कोई नई कॉलोनी बसी हुई नहीं है और कोई वो बिल्कुल अपार्टमेंट टाइप कॉलोनी भी नहीं है, लैंडेड हाउसेज है अधिकतर। तो तिलक नगर में एक खबर सामने आई, तिलक नगर में दो मंदिर है, बड़े प्राचीन मंदिर है साहब, 1960 से पहले के मंदिर, लगभग लगभग आजादी से पहले के मंदिर, मतलब 70, 75 ईयर से उससे भी पुराने, जो मतलब, अ, लोग कह रहे हैं, जो, जो लोग देख रहे हैं वो कह रहे हैं भाई हम तो इसे 1960 से देख रहे हैं, कोई कह रहा है 1950 से देख रहा हूँ, मतलब मैंने जब से बड़ा हुआ हूँ ये मैंने मंदिर को देखा। अब विडंबना क्या सं-, अ, वो है श्री सर, अचानक ये मंदिर घोषित कर दिए गए हैं इलीगल। इलीगल क्यों घोषित किए जी? अब ये मंदिर नहीं, पूरा परिसर है, दीवार है, अंदर मंदिर है, एक छोटा सा जो मंदिर के आसपास मार्केट है, वो ये कहते हैं साहब कि इससे जो ट्रैफिक में रुकावटें पैदा होती है, ट्रैफिक जैम होता है, और इस ट्रैफिक जैम को खोलने के लिए आप जानते हैं क्या करना होता है, ट्रैफिक जैम को सुदृढ़ करने के लिए मंदिरों का गिराना जरूरी है, ऐसा ये कहते हैं। अब ये कौन कहता है? ये कहती है AAMAADMIPARTY।
और कौन सा डिपार्टमेंट कहता है? पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट। पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट का मंत्री कौन है? आ, हमारी प्रिय बहन जी आतिशी मार्लेना जी। कहती जी ये मंदिर तो जी बहुत ट्रैफ़िक वैफिक दिक्कत करते हैं, इनको गिराना पड़ेगा। ये फैसला लिया गया था जनवरी फरवरी के आसपास। अच्छा, ऐसे और कई चीजें आइडेंटिफाई की गई जो ट्रैफ़िक का अवरोध बनती है, और ऐसे कई धार्मिक स्थान भी आइडेंटिफाई किए गए। अब यहाँ ये क्लैरिटी नहीं क्या उसमें मस्जिदें भी हैं या नहीं है, कोई लोग कह रहे हैं, कोई लोग कह रहे नहीं है। अगर मस्जिदें नहीं है तो फिर मतलब ये चीज तो मुझे ध्यान के बहुत बड़ी खुशी हुई कि दिल्ली में कोई मस्जिद ऐसी नहीं जो ट्रैफ़िक का अवरोध करती है, ट्रैफ़िक को रोकने रोकती है। पर आप देखेंगे कैनॉट प्लेस में फुटपाथ पे मस्जिद है, रेलवे स्टेशन पे मस्जिद है, और ये पीर बाबा का मजार तो फ्लाईओवर पे भी होता है। <laughs> पता नहीं जब फ्लाईओवर बना ही नहीं था तो वो पीर बाबा का मजार कहाँ हवा में था क्या? वो भी वहां वहां कोई दिक्कत नहीं है। आप धौला कुआँ कैंट के बाहर देखिए, एयरपोर्ट के बाहर देखिए, वहां लेफ़्ट साइड में मजार है। दुनिया भर के मजार दिखेंगे आपको दिल्ली में, पटकन पटपटगंज पे देखिए वहाँ मजार है। वो कोई ट्रैफ़िक का अवरोध नहीं करती, केवल ये मंदिर जो है ना सर, ये ट्रैफ़िक को रोकते हैं। अब कहानी यहीं खत्म नहीं होती। तो पहली बात ये क्लियर नहीं है, मस्जिद और मजार जो है ये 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 क्यों नहीं अवरोधक? अगर ये लिस्ट में ही नहीं है तो फिर तो ये अवरोधक ही नहीं, फिर तो देखिए तुष्टिकरण की जो राजनीति है वो बिल्कुल सीख सटीक सामने आती है। यदि ये अवरोधक है तो इनको हटाने की बात तो नहीं। अब क्या हुआ, अचानक फैसला लिया गया कि 15 अक्टूबर, मतलब आज 16 अक्टूबर है, इनके कल काल अष्टमी के पावन अवसर पे और दुर्गा अष्टमी से एक दिन पहले इन मंदिरों पर बुलडोजर चलाया जाए। अब सवाल ये है, जिस जब ये ऑर्डर निकाला गया, माननीय जो हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब है सक्सेना जी, उन्होंने इसको खारिज कर दिया, रोक लगा दी। भाई सवाल ये है, पहली तीन सवाल उठ के सामने आते हैं। पहली बात ये है कि क्या कोई मस्जिद, कोई मजार दिल्ली में ट्रैफ़िक का अवरोध नहीं करता? पहला बात। दूसरी बात, कोई बिल्डिंग, कोई एनक्रोचमेंट तो होगी जो अवरोध करती होगी, चाहिए मंदिर मस्जिद की बात नहीं करता, बिल्डिंग एनक्रोचमेंट की बात करता हूँ, नहीं। तीसरी बात है भाई, ये रामनवमी के पावन अवसर पे आपको सौ साल पुराना हिंदुओं का मंदिर क्यों ढहना है? अगर ऐसा आपको करना भी है और अगर आपके पास ऐसे न्यायिक प्रमाण भी है तो रामनवमी के बाद भी कर सकते हैं, नवरात्रि के बाद भी कर सकते हो। तो रामनवमी के अवसर पे नवरात्रों के बीच में जहाँ लाखों करोड़ों हिंदुओं का व्रत चल रहा है, जहाँ हमारे घर में माता की स्थापना हुई है, तो वही उसी दिन आपको मंदिर तोड़ने का काम करना है। ये आपकी चुस्ती फुर्ती और मुस्तैदी सब हमें मस्जिद या मजार तोड़ने में तो निकली।
और ये बिल्कुल चुनाव के, अभी चुनाव के सामने ये है, चुनाव आने वाला ये कर रही है। तो अगर ये, क्या आप अपने सेकुलर क्रेडेंशियल मंदिरों को तोड़ तोड़ के ऊपर करेंगे क्या? क्या अपनी राजनीति को और इस्लामिक तुष्टिकरण, मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति ये से सिद्ध करेंगी? माननीय मंत्री जी, आतिशी मरलेना जी, क्योंकि देखो जी नवरात्र है, मैंने जाके हिंदुओं के मंदिर तोड़ दी है, ये हमारी बहुत बड़ी उपलब्धि है जी। मस्जिद क्यों नहीं टूटा, मजार क्यों नहीं टूटा, और कोई इलीगल एनक्रोचमेंट क्यों नहीं टूटा, हिंदुओं के मंदिर क्यों टूटे? वहां के, वहां के जो लोग हैं तिलक नगर के, बहुत गुस्से में है, बहुत आहत हुए हैं और कह रहे भाई हमने हम यहाँ काउंसलर चुना, हमने यहाँ का एमएलए चुना, वो तो गायब है, वो तो जवाब ही नहीं दे रहा भाई, वो तो मतलब नदारत है। अब यही बात तो हम कुछ दिन पहले कह रहे थे, आपके दिखते चार नेता, बाकी जो साठ एमएलए भाई ये कहाँ है, ये कहाँ नदारत है, ये तो दिखते ही नहीं। आप कहते हो जी हमने ये म्युनिसिपैलिटी वाला इलेक्शन हमने जीता, तो अब लोगों में आगे आक्रोश, कहता भाई हमने तो तुम्हें इसलिए नहीं चुना था, वहां के लोग तो कह रहे हैं हम मंदिर तोड़ने नहीं देंगे, गलत बात है, मंदिर नहीं तोड़ना चाहिए, और अगर तोड़ने की भी बात हो रही तो नवरात्रों में क्यों, वो तो कह रहे हैं वहां से ट्रैफिक कोई अवरोधन नहीं होता। ये वहां के लोगों का मानना, मैंने नहीं देखी जगह। और वहां के लोग कह रहे हैं यार यहाँ तो कचरे के ढेर लगे, यहाँ तो इतनी गंदगी, इतनी एनक्रोचमेंट है, क्या वो सारी कच एनक्रोचमेंट है, क्या वो सारे कचरे के ढेर, क्या वो सारी टूटी फूटी सड़कें निपट गई, क्या दिल्ली में सारा ट्रैफिक जैम की जो जड़ है, क्या वो हिंदुओं के दो मंदिर हैं, क्या पूरी दिल्ली का ट्रैफिक जैम इसके कारण हो रहा है? और वो भी आपको कब करना है, आपको करना है साहब नवरात्रों में। वही बात है, आपको याद होगा जब हमारी आदरणीय सोनिया गांधी जी पावर में थी, वो क्या करती थी, आपको याद है दिवाली की रात में उन्होंने हमारे शंकराचार्य जी को अरेस्ट करवाया था, एक शंकराचार्य जी को अरेस्ट क्यों? ये दिखानी थी, पावर दिखानी थी, भाई हम सत्ता में हैं, तुम्हारी दिवाली कुछ करा, दिवाली के दिन उठा लो। मैं आज यही, अब मैं देखिए हिंदू मुस्लिम नहीं कर रहा है, मैं, मैं, मैं बता दूं ये लोग को, ये हिंदू मुस्लिम वाली बात नहीं है, ये रिलीजियस आस्थाओं का विषय है। मैं आपको बताऊं श्री सर, अगर किसी मस्जिद को तोड़ना है या टूटना है तो क्या ईद के दिन ही तोड़ोगे क्या? मतलब ईद के दिन जाके मस्जिद पे बुलडोजर चलाओगे क्या? ये कौन सी सभ्यता है? ईद के दिन ही मस्जिद पे बुलडोजर चलेगा क्या? आगे दो चार दिन आगे भी चल सकता, पीछे भी चल सकता। नहीं जी, हमें जाके ईद के दिन ही तोड़ना। तो ये पंद्रह अक्टूबर की डेट किस तिथि किस मुहूर्त में लिखी है? मंदिर तोड़ने के लिए बड़ा शुभ मुहूर्त है साहब पंद्रह अक्टूबर को, ये कहां से आ गई? अब दिल्ली के भाजपा की हेड बोली, भाजपा के जो हेड है सचदेवा जी, वो भी कह रहे, कह रहे भाई ये क्या हो रहा है, ये इन्होंने क्यों किया? ये आप देखिए, ये इंडिया अलायंस वाले, एक तो कहता हम एंटी सनातनी है, एक को सनातन धर्म कहता है इसको इरेडिकेट करना है, कॉलरा है, एचआईवी है, दूसरा कुछ कहता, दूसरा खड़गे जी के बेटे कुछ कहते, और ये आप आदमी वाली इंडिया अलायंस वाले कह रहे कोई नहीं, तुम तो कह रहे हो हम करके दिखाएंगे भैया, हम जाके रामनवमी से पहले, नवरात्रों में, अष्टमी से पहले मंदिर तोड़ने का शुभ काम कराएंगे। प्रभु इनकी रक्षा करे। इसे कहते हैं विनाश काले विपरीत बुद्धि।
अगर ये तुष्टिकरण की राजनीति, ये सिंबोलिज्म नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, क्या आप ईद के दिन मस्जिद तोड़ने का काम करेंगे अगर वो लीगल या इलीगल है? नहीं करेंगे ना। तो ये हिंदुओं के जब मंदिरों की बात आती है, हिंदुओं का मंदिर क्या है, कोई भी आके तोड़ दो साहब, कोई बात नहीं। पर हिंदू जागृत हो गया, आम आदमी का ना एमएलए दिख रहा, ना इनके विधायक विधायक सब गायब है। और ये बनने वाला सर राष्ट्रीय मुद्दा। ये तो माननीय, मैं धन्यवाद दूँगा हमारे एलजी साहब का, अगर एलजी साहब इंटरवीन नहीं करते ये तो तोड़ गए होते साहब मंदिर। और फिर क्या होता, फिर कहते चलो दो और तोड़ देते, दो और तोड़ देते। ये सारी कानून व्यवस्थाएँ हिंदुओं के मंदिर पे क्यों लगती है, मजारों पे क्यों नहीं लगती? हाँ सॉरी, मैंने आपका हाथ नहीं देखा, कुछ कह
नहीं सुमित जी, अब, अब, आप जो आप जो कह रहे हैं उसका दो तीन मैं कॉम्प्लीमेंट करने के लिए, ऐड करने के लिए कहना चाहता हूँ।
जी।
अभी आतिशी सीख रही हैं, दसवीं कक्षा में है, द्रमुक वाले पीएचडी कर चुके हैं इसमें। दो तीन चीज मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, आप में एक, आप में से कितने लोग दक्षिण भारत जाकर वहां की मंदिरों को देखे हैं, मैं, मैं जानता नहीं हूँ, लेकिन बहुत से दक्षिण मंदिर के बड़े बड़े बड़े, ये तो इतने बड़े बड़े मंदिर हैं और वहां पर आगम शास्त्र के अनुसार ही कई चीज लगते हैं। तो इसमें इसका एक, इसका एक रूल्स होते हैं, तो इसके इसी इसके अनुसार ही आप चल सकते हैं।
बिल्कुल।
तो इसको क्या है, ये कास्ट के नाम पर ये लोग इसको ट्विस्ट कर देते हैं। अब ऐसा हुआ कि एक दस साल या पंद्रह साल पहले चेन्नई के पास एक मंदिर बनी थी। इस मंदिर में मूर्तियां सबके थे, शिवजी हो, गणपति हो, कार्तिक हो, विष्णु हो, सबकी मूर्तियां बनी थी। और आपको कौन सी भी मूर्ति को आप खुद अपने हाथों से पूजा कर सकते थे, जिस तरह से नॉर्थ में होता है। अरे ये ये परंपरा है, एक ये संप्रदाय है, जिसको कैसा चाहिए वो कर सकते हैं। नजर किसकी पड़ी? द्रमुक की पड़ी। अब देखिए यहां पर ये जो मंदिर है इतना श्रेष्ठ है, यहां पर फ्री में खाना दिया जाता था लंच के लिए। तो ये लोग हल्का सा लेके आए बुलडोजर्स, आकर बाहर खड़ा कर दिए। वो जो बुलडोजर को ऑपरेट करने वाला शख्स है वह जाकर उस मंदिर का खाना खा रहा है। खाने के बाद पोरिंग रेन, बारिश इतनी जोर से गिर रही है, जाकर उसको बुलडोज करता है। इसको क्या बोलूं मैं, नरक से भी और कोई बदतर चीजें तो वहां जाएगा ये।
बिल्कुल जाएगा, हंड्रेड परसेंट जाएगा, कोई डाउट नहीं।
और you know कारण क्या बताया था, ये इलीगल कंस्ट्रक्शन है, यहां पर नहीं था, ये अभी भी डिस्प्यूटेड है, ठीक है, इधर का डिस्प्यूट है वो चल रहा है। अब आप जानते हैं कि एक दो ऐसे मस्जिद भी थे जहां पर इलीगल कंस्ट्रक्शन हुआ। हाँ, एक और चीज, इसके साथ साथ एक ईसाई का या, या तो चर्च था या मस्जिद था, उसको छुआ नहीं गया।
हम्म। ये तो पॉइंट है।
और, और, और देखिए डीप साउथ में एक मस्जिद और उसके साथ साथ एक घर, ये दोनों इलीगल जगह पर बनाए गए। अब सब इंस्पेक्टर जाकर उनकी पैर पड़ रहा है, आप प्लीज आप यहाँ का जगह खा, खाली कर दीजिए क्योंकि हमको ये ऑर्डर आया है, ये इलीगल है, इसको तोड़ना है। क्या किया उन्होंने? कुछ नहीं किया। नेक्स्ट डे मॉर्निंग हजार लोग सामने, कुछ नहीं हुआ वो।
अरे मैं कह रहा हूँ, जब ये जो ये सर्व संप्रदाय की जो मंदिर बनी थी, इसके सामने hundreds of people were crying, उस बारिश में सब तड़पते भीगते हुए रो रहे थे। पुलिस आई थी और ये आया था। ये सब देखिए, ये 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 लोग, ये सनातन धर्म की अंत चाहने वाले लोग हैं ना, ये द्रमुक का पप्पू है, यानी कि हर एक रीजनल पार्टी में एक पप्पू होता है, द्रमुक का पप्पू है वो।
हम्म।
और अब आप जानते हैं हर एक पार्टी का एक पप्पू निकल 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 ही रहा है। तो अब ये ये एक मैं समझता हूँ कि इसी का यही इसी फॉर्मूले का एक और वर्णन या एक और चेहरा आप देखेंगे वेस्ट बंगाल में भी। ममता दीदी तो बहुत ही डरी हुई हैं, तो वहां पर भी कुछ ना कुछ निकालेगी वो। आप बैक टू you
sir यहाँ दो तीन चीजें मैं अपने दर्शकों को बोलूं, इस पे ध्यान देने की है। पंद्रह अक्टूबर की डेट भैया, आप हिंदू हो ना, पंद्रह अक्टूबर को पता ना सोलह तारीख को अष्टमी नवरात्रि चल रहे, नवरात्रों में हिंदू का मंदिर तोड़ोगे क्या? मजार कोई नहीं तोड़ा, गिरजाघर कोई नहीं तोड़ा, बाकी इलीगल कंस्ट्रक्शन दिल्ली में कोई नहीं बची, कोई इलीगल कॉलोनी बनी बची। दिल्ली में बॉटल नेक है एक मंदिर, ये दो मंदिरों को तोड़ के दिल्ली की सारी ट्रैफिक की समस्या खत्म हो जाएगी। पर जो मजार बने फ्लाईओवरों पे वो तो मैंने तोड़ते नहीं देखे। ये जो ईस्टर्न कमांड के बाहर धौला कुआं के फ्लाईओवर के चढ़ने से पहले लेफ्ट साइड का मजार है, वो तो मैंने टूटते हुए नहीं देखा। ये जो पटपड़गंज पे मजार है जिसके कारण रोज ट्रैफिक जैम लगता है, तो मैंने टूटते हुए नहीं देखा। ऐसे कई सारी चीजें गिना दूंगा मैं आपको जो मैंने टूटते हुए नहीं देखी। दूसरी बात यह है कि आप ये तुष्टिकरण की राजनीति कर रहे हो, कह रहे देखो जी हम हिंदू होते हुए हिंदुओं के मंदिर तोड़ रहे, ये सेकुलरिज्म है। मतलब हिंदुओं का मंदिर तोड़ो, हिंदू की वाट लगाओ, इसी के दम पे चलेगा सेकुलरिज्म यहाँ पे। यही सेकुलरिज्म का प्रमाण है। मैंने कितने मंदिर तोड़े उतना बड़ा मैं सेकुलर हूँ, मैंने कितनी हिंदुओं को गाली दी उतना बड़ा मैं सेकुलर ही हूँ। तीसरी बात यह है कि अगर आपकी हिंदू धर्म में आस्था नहीं हो सकता ना हो, तो पर हमारी तो है ना, हमारी आस्था उसके साथ ये खिलवाड़ क्यों? अब जाग गए तिलक नगर के लोग, एमएलए को ढूंढ रहे हैं, अपने को वो एमएलसी को ढूंढ रहे, कॉर्पोरेटर को ढूंढ रहे, सब सफा सब सफा चिट, कोई गायब हो गया, कोई आ ही नहीं रहा। अब उनको तो डर लग रहा होगा ईडी कभी ना बुला ले उनको। तो ये देखिए सर, ये ये जो प्रकरण है ये आपकी फ्रस्ट्रेशन को दर्शाता है, वहां के नेतृत्व की कमी को दर्शाता है, और ये दर्शाता है कि ये चीजें कैसी हो रही है। इनको मैं एक और चीज बता दूं, ये जो लीगल इलीगल की बातें कर रहे हैं, देखिए साउथ में जो एक मंदिर बनाने का शास्त्र होता है, आगमन शास्त्र शायद कहते हैं, उसके अनुसार उसके उसके अनुसार उसके अनुसार सारे मंदिर बनाएंगे। आपको मैं दूसरी चीज बताऊं, ये जो नॉर्थ में आप देखेंगे ना मंदिर, नॉर्थ में मंदिर कोई यहाँ कोई वहां, यहाँ कोई बहुत बड़ा शास्त्र का पालन नहीं हुआ। क्यों? ये भक्ति मूवमेंट में फिर बनाए गए थे। जब भक्ति मूवमेंट चली थी तो उसमें बोला यार मंदिरों को फिर बनाना, फिर तब पूरा डिजाइन या पूरा वो जो शास्त्र होता उसके हिसाब से नहीं बने। यहाँ कहीं ना कहीं सभ्यता बची क्यों है, कहीं ना कहीं चीजें बची क्यों है, इसको लेके तकलीफ है और कुछ ना कुछ तरीके करके मंदिरों को ही तोड़ा जा रहा है। ये बताइए, ये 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 का, ये कौन, ये किस किताब में लिखा है? ये किस किताब में लिखा कि फ्लाईओवर पे मजार है? मुझे बताइए, जो फ्लाईओवर बना बीस साल पहले तो वहां मजार कहां से आ गया?
फ्लाईओवर पे कैसे मजार हो सकता सर?
नहीं, आप जो कह रहे हैं ना हवा में था वो, अब फ्लाईओवर इत्तेफाक से वहीं से बन गया।
उसके नीचे बना दिया हमने, ऐसे, ऐसे उसके नीचे फ्लाईओवर चढ़ा दिया। तो ये वाली चीजें जो आम आदमी पार्टी को इनको एक्सपोज करती है, ये इनके एंटी हिंदू चरित्र और चेहरे को दर्शाती है। और केजरीवाल जी पे भी दो बातें कर लें, बात कर ही रहे तो केजरीवाल जी को तो फिलहाल पंद्रह उनतीस तारीख तक कोई रेस्पेक्ट नहीं मिल रही है। उनकी न्यायिक हिरासत बढ़ गई है तेईस अप्रैल तक। और कल गए थे कोर्ट में अपने वकील वकील लेके, तो न्यायाधीश ने कहा, बोलो भैया उनतीस के हफ्ते में आना, तब आपकी अर्जी वर्जी लगाएंगे, तब बात करेंगे। तो सर जी को रिलीफ कोई नहीं मिल रहा है, कब तक? उनतीस अप्रैल तक। उनतीस अप्रैल के हफ्ते में मी लॉर्ड्स उनको सुनेंगे, उनके सुनने के बाद डिसाइड करेंगे क्या होगा। ये जो डेढ़ शाणे बन रहे थे हमारे केजरीवाल जी, डबल बेंच नहीं गए, ये सिस्टम पास वो सिस्टम पास, मैं रिट को चैलेंज करो, चिन तीन वकील लगा दिए, पांच पांच वकील लगा दिए, सबसे खुश है आजकल दिल्ली के वकील। अब संघवी जी की बात करें, किसी और की बात करें, देखिए उनका मीटर तो घूमता है, वो जाए कोर्ट में कुछ हो ना हो, उनको फीस तो मिल गई है उस दिन की, तो वो बड़े खुश है, कहते हैं यार रोज बताओ, रोज जाए कोर्ट। वो तो सिंघवी जी तो कह रहे होंगे आज भी चला जाऊं, बोलो आज भी चला जाऊं, एक आज चिट्ठी दे आता हूं जाके। It's a good money for Singhvi, right? He's a professional. I have no problem with that. तो मतलब देखिए सरजी का जेल से आने का सिस्टम समझ नहीं आ रहा, और आम आदमी की तल ताई और लाई और ताल और चाल सारी बिगड़ती हुई नजर आ रही है। अब ये एंटी हिंदू सामने नहीं थे, अब तो ये एंटी हिंदू भी आ गए। ये जो केजरीवाल कह रहे थे मैं हनुमान चालीसा कराऊंगा, मैं रामायण का पाठ कराऊंगा, अरे इतने बड़े भक्त है केजरीवाल जी आपके, इतने बड़े बजरंग बली के भक्त है, उसी पार्टी की पीडब्ल्यूडी मंत्री इतनी एंटी हिंदू है कि हमें नवरात्रों में ही मंदिर तोड़ना है दिल्ली में, नवरात्रों के दिन ही अष्टमी से पहले ही मंदिर तोड़ेंगे। ये है हमारे आम आदमी पार्टी का असली चेहरा। करप्शन में तुम हो, एंटी हिंदूवाद में तुम हो, तुष्टिकरण की राजनीति में तुम हो, मुसलमान वोट पाने के फिराक में तुम हो, ये है तुम्हारा असली चेहरा। और तुम वही पार्टी हो भैया, तुमने कितना पैसा दिया उसको वक्फ बोर्ड को अपने टेन्योर में? सौ करोड़ रुपया, सौ करोड़ रुपया दिया वक्फ बोर्ड को, और हिंदुओं के मंदिर तोड़ रहे हो। यही है ना तुम्हारे यहाँ सौ करोड़ रुपए लो भैया वक्फ बोर्ड सौ करोड़ रुपए, और यहाँ तिलक नगर में जी हिंदुओं का मंदिर बहुत बड़ा ऑब्स्टिकल है, इसको तोड़ा जाए। अब आप साई इसको तुष्टिकरण नहीं कहेंगे, इसको नकाब हटाना नहीं कहेंगे, इसको चेहरे से पर्दा हटाना नहीं कहेंगे, तो क्या कहेंगे बताइए जी।
बहुत बहुत धन्यवाद सुमित जी। अब देखते हैं किसका नंबर नेक्स्ट आ रहा है आपके मिनिस्ट्री में। वैसे एक चिड़िया मेरे कान में आकर गूंज कर गई है कि आतिशी का नंबर है, तो देखते हैं क्या होगा, क्योंकि हमने बहुत ही एक्यूरेटली प्रेडिक्ट किया था तीन चार चीज। आप दोस्तों, आप लोग शॉर्ट्स के जरिए देख सकते हैं, जब केजरीवाल का नंबर आया था तो हमने कहा था, कविता अंदर जाते ही बोला था कि देखो अब अगला नंबर केजरीवाल का है। आज हम कह रहे हैं अगला नंबर आतिशी का है, देखते हैं क्या होगा। और वैसे भी मैं एक और चीज सुन रहा था कि राघव चड्ढा के बारे में थोड़ा और जांच कर रहे हैं हम, उसके बारे में एक अलग शॉर्ट्स वगैरह कुछ डालेंगे। सर जी, अब हमारा दूसरा टॉपिक भी हमको उसको टच करना है, Poll of Polls क्या कह रहे हैं, क्योंकि बहुत लोग इसके लिए उत्साह होंगे कि क्या होगा अब, कि, किस तरह की एक लोकसभा बनेगी after June fourth.
हाँ, बिल्कुल।
Over to you.
जी देखिए सर, आज दिन का जो मीडिया पे प्रकरण रहा, हम सबने हम 10-15 में सम अप करके बता देते सब, मतलब दिन भर क्या हुआ, तो सम it up. देखिए, जो कहीं करीब करीब 12-13 पोलिंग एजेंसियां हैं, वेरियस इंडिपेंडेंट एजेंसियां जिन्होंने पोल किया, किसी का कुछ, किसी का कुछ, किसी का कुछ। 5-6 चीजें आपको विस्तार पूर्वक समझाऊंगा। हर कोई, हर कोई ये बता रहा है कि बीजेपी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी लेगी ऑन इट्स, पहली बात। दूसरी बात जो चीज आ रही है, हर कोई ये बता रही कि कांग्रेस 50 सीट के नीचे है। हर कोई ये बता रही है कि मोदी जी प्रधानमंत्री बनने वाले कोई नहीं रोक सकता। चौथी चीज जो आपको बताऊं, अब आप देखिए हर एक का अलग डाटा, किसी स्टेट का, किसी स्टेट का, किसी स्टेट का। अब एवरेज क्या बन रहा है? अगर मैं 13-14 इन कंपनियों का पोल ऑफ पोल ऐड करूं, एवरेज क्या बन रहा है? एवरेज बन रहा है सर 333, 333 फॉर भाजपा, 385, 86 फॉर एनडीए। ये एवरेज बन रहा है, हमारे सबका एवरेज उठा के देखो तो भाजपा 333 और एनडीए करीब 386, 387 का एवरेज दिख रहा है एनडीए का। कुछ ने 399 भी दिया है, मतलब बट 386 का एवरेज है। कांग्रेस लगभग लगभग 40-45 सीट के बीच में जाके रुकेगा। समाजवादी पार्टी की अगर मुझे याद है तो 3 सीटें आ रही है, बहुजन वालों की एक आ रही है, और लालू प्रसाद यादव जी की बिहार में सुपड़ा साफ है, 0। और हाँ, शून्य सर, शून्य, शून्य बटा सन्नाटा, शून्य।
Really? शून्य? आर्यभट्टा।
तेजस्वी भैया जा रहे थे हेलीकॉप्टर में, नवरात्रों में मछली वछली खा के वीडियो बना रहे थे, वो कहे चलिए चलिए वो उनके अपनी धार्मिक आस्था का विषय है, पर यार माता का इतना अपमान तो मत करो और वीडियो तो मत बनाओ ना कम से कम। चलिए कोई बात नहीं, अब दिख, दिख जाएगा नतीजा, सन्नाटा। मैंने कहा कोई बात नहीं भैया, खाओ मछली, मछली खाओ, जहाज में बैठ के मछली खाओ, कोई बात नहीं। तो ये उनका ये सन्नाटा। और यहाँ देखिए यूपी में अगर हम बड़े, अब आप बड़े स्टेट्स की बात करें तो यूपी में लगभग लगभग छिहत्तर अठहत्तर सीटें, छिहत्तर सीटें, 76 तक आती नजर आ रही है एवरेज जो मैं आपको बता रहा हूँ भाजपा की, बाकी अलायंस वगैरह की मिलके तो 80 सीटों का हिसाब किताब तो यूपी में हो। अब आप सवाल 2-3 है यहाँ पे देखिए, पहले 303 का नंबर है, अगर 333 एवरेज आ रहा है, सबका वेटेड एवरेज, तो मतलब Modi ji has increase 10% of the seats from the last time, 10% सीटें बढ़ाई है।
वो कहां से आ रहे हैं? हाँ।
वो भी बता दूं, वो भी बता दूं।
मतलब मेरे पास 90 परसेंट अंक है, अब मैं निन्यानवे ला रहा हूं, क्योंकि ये जो 9 परसेंट मैं 10 परसेंट बढ़ाऊंगा, इसमें पसीना क्या, जान क्या, सब निकल जाता है। क्योंकि 10 से 20 करना मुश्किल नहीं है, 90 से निन्यानवे करना बहुत मुश्किल है। अब आप सोचिए चुनावी गणित में अगर आप 300 300 से 333 कर रहे हैं तो आप खुद सोचिए वो कितना बड़ा कार्य है। तो ओवरऑल जो कहते हैं भाजपा गिर रहा है, नॉर्थ साउथ डिवाइड है, यहाँ सीट नहीं मिल रही, वहां सीट नहीं मिल रही। भाइयों जो अभी सबके पोल आए, मैं किसी एक को नहीं कह रहा हूं, poll of poll, super poll of polls की बात कर रहा हूं, सुपर पोल ऑफ पोल कह रहा है 333। अब आप सवाल श्री सर ने बड़ा अच्छा पूछा, कहां से आ रहे, कांग्रेस कहां गिर रहा है? देखिए गेन्स होंगे, जो लास्ट टाइम हुआ था 4 से 6 सीट दिख रही यूपी में, गेन दिख रहा है तमिलनाडु में, गेन दिख रहा है आंध्र प्रदेश में because of Pawan Kalyan and Chandrababu Naidu, थोड़ा गेन दिख रहा है तेलंगाना में, गेन दिख रहा है वेस्ट बंगाल। तो अगर मैं मोटा मोटा ये गेन है, यहाँ गेन दिख रहा है, तो अगर इसका विश्लेषण करें जो लगभग लगभग 30 सीटें आ रही है, वो तो भैया सारी साउथ से आ रही है, साउथ और वेस्ट बंगाल से आ रही, तो दीदी के एरिया से सीटें निकलेंगी और साउथ से सीटें निकलेंगी भाजपा की, क्योंकि बाकी बेल्ट तो पूरा कंसोलिडेटेड है, बाकी बेल्ट तो लगभग सैचुरेटेड है ना, उसमें कुछ ज्यादा बचा नहीं है। यूपी मैंने आपको बोला 4 सीटें एक्स्ट्रा दिख रही है फ्रॉम लास्ट टाइम, तो चलिए 3 में यूपी की निकाल, तो 30 सीटें जो एक्स्ट्रा दिख रही है मोटा मोटा, वो साउथ से दिख रही है, वेस्ट बंगाल से दिख रही है, जिसमें तमिलनाडु है। मैं हमेशा से कह रहा हूँ Tamil Nadu will be surprise, West Bengal मेरे को आंध्रा दिख रहा, मेरे को तेलंगाना दिख रहा, कर्नाटका में तो लगभग स्वीप ही था। हो सकता संभावना ये कि राजीव चंद्रशेखर जी हमारे शशि थरूर साहब को हरा दे, ऐसा स्टाइल है, अरे वही Shampoo boy, तो उनको हरा दे, और ये भी संभावना है।
Shampoo boy, shampoo boy.
और अब आप बोलेंगे कि भैया कांग्रेस कहाँ घट रहा है, कांग्रेस मेनली घटेगा केरला में, मेनली घटेगा केरला में। देखिए यूपी में, यूपी में कांग्रेस का सुबड़ा साफ है, संभवतः रायबरेली की सीट भी नहीं आ रही उनके पास। बाय the way 3 दिन है चुनाव में, अब तक रायबरेली का कैंडिडेट हमें नहीं पता कौन है, तो अब, अब चुनाव नहीं, फर्स्ट फेज में नहीं है रायबरेली, पर 19 तारीख को चुनाव है, तो हमें रायबरेली का कैंडिडेट अब तक नहीं पता। तो कांग्रेस सर यूपी में साफ है। अब आप बताइए, अगर यूपी में, शुरू से मैं एक दिन कह रहा हूं आपके शो पे भी, अगर कांग्रेस, अगर आप यूपी में केवल 17 सीटें लड़ रहे हो भैया, तो इसका मतलब ये है मेरे भाई, आप सरकार नहीं बना सकते। तो और आपके अखिलेश भैया को 3 सीटें मिल रही हैं, तो मतलब कांग्रेस यानी कि यूपी के लड़के, कौन लड़के? राहुल भैया और हमारे अखिलेश भैया, दोनों को मिलके 3 सीटें मिल रही है, 80 में से 3 सीटें। क्या गजब परफॉर्मेंस खेले हो, गजब भाई, तुम तो छा गए हो भैया, 3 सीटें, वाह, मतलब बात हो गई। योगी आदित्यनाथ जी तुमसे घबरा गए, क्योंकि साढ़े तीन, लगभग लगभग तीन परसेंट सीटें ले रहे हो तुम यूपी में यार। दो, दो दिग्गज, दो महानुभाव, दो युवा प्रतिभाशाली नेता मिलके 3 सीटें।
गजब। यहाँ तेजस्वी भैया का सुपड़ा साफ है, देखिए राजस्थान, मध्य प्रदेश वगैरह जा रहा है, तमिलनाडु बीजेपी का गेन है, और ये जो पवन कल्याण और ये जो नायडू जी के साथ टाइप हुआ है, बारह सीटें, दस बारह सीटें तो वही वही टाइप दिखा रहा। आप देखिए तमिलनाडु में हमें गेन दिख रहा, हमें <laughs> ये हमारे यूपी के लड़के, अरे भैया वाह, क्या सचिन भाई क्या पोस्टर निकाला। तो ये तो एडवांस में बोल दिया कि अच्छा ये ये लास्ट टाइम का जारी है, अभी एडवांस में बोल दिया। तो ये कह रहे थे ना कि तमिलनाडु में कुछ नहीं है, Tamil Nadu this again, Andhra, Telangana, Kerala और वेस्ट बंगाल। दीदी नमस्कार, वेस्ट बंगाल में गेन, पाँच सीट का गेन कम से कम। <laughs>
पता है आपको आजकल कौन सा गाना बहुत चल रहा है वेस्ट बंगाल में?
कौन सा?
दे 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 दीदी दे दे शासन वापस हमें।
<laughs> तो दीदी की तो दीदी की तो बहुत नींदें उड़ी है। अब दीदी को दीदी को कहीं किस टांग पे, अब कई बार होता है ना दीदी की लेफ्ट टांग पे प्लास्टर लगता है, बोलती है राइट टांग पे चोट लगी थी, तो ये भी लफड़े बहुत होते हैं। <laughs> तो दीदी का कोई प्लास्टर प्लास्टर
वो, वो, वैसे साउथ चेन्नई की साउथ चेन्नई की कांग्रेस की उम्मीदवार नहीं डीएमके की उम्मीदवार उन्होंने भी यही किया था। और एक दिन पोलिंग को नहीं गई तो सबको कह रही थी कि नहीं नहीं मेरा पैर राइट राइट लेग में फ्रैक्चर हुआ है। तो एक दिन पोलिंग नहीं गई लेकिन सब लोग अब हीट बढ़ने लगा क्योंकि वहाँ पर अपोजिट एक्स गवर्नर थी तेलंगाना की तमिलिसाई। तो आप दो दिन घर में बैठी तीसरे दिन उसको उनको एक पब्लिक एड्रेस करना पड़ा घर में बैठे। अब देखिए पढ़ रही हैं और आराम से राइट लेग लेकर लेफ़्ट लेग के ऊपर लगा रही हैं।
<laughs> अरे सर ये, ये नाटक तो करना ढंग से सीखो ना, ये कैसे होगा? <laughs> प्लास्टर टू क्रेप बैंडेज में सिंगर। अरे ये ये दीदी हमारी कुछ भी कर सकती है, ममता दीदी जबरदस्त है। ममता दीदी के यहाँ से पाँच सीटें तो सर अभी दिख रही है, पाँच सौ छह सीटें। आपने आप देखिए आंध्रा ये आंध्रा प्लस तेलंगाना में तेरह चौदह पंद्रह सीटें दिख रही है, तमिलनाडु में चार पाँच छह सीटों का गेंद दिख रहा है, केरला में गेंद दिख रहा है और इधर उधर छोटे पॉकेट्स में दिख रहा है। तो करीब एक तीस एक सीटें तो दिख रही, क्योंकि मैं यही देख रहा था जब मुझे नंबर दिखा कि यार आ कहाँ से रही है, मैं आ कहाँ से रही है। और अगर मोदी जी ने कुछ और अभी अनाउंस अनाउंस कर दिया, कोई और चीज आ गई सामने, तो हो सकता है ये नंबर और भी बढ़ जाए। और संभावना ये है सर 400 पार हो सकता है एनडीए का, भाजपा का नहीं, एनडीए का 400 पार का नंबर भी पूरा पूरा संभावित है, क्योंकि मतलब कोई सी कोई तो टू थ्री नाइनटी नाइन तक भी दे रहे हैं, तो 400 पार वाला आंकड़ा संभावित है। आज तो बड़ा मजा आया कि ये टीवी डिबेटों पे ये कांग्रेस वाले कह रहे थे, बोले भैया तुम क्या कर रहे हो? बोले नहीं नहीं हम अलायंस अलायंस, आज कांग्रेस कांग्रेस की बात नहीं कर रहा हूँ, अलायंस की बात कर रहा हूँ। तो आज उनके एक प्रवक्ता जी कह रही थी, बहन जी हमारी कह रही थी अलायंस धर्मा। मैंने कहा यार कांग्रेस वाले तुम बड़े अजीब हो। मैंने कहा जब तुम कोएलिशन में थे, तुम्हारे पार्टनर देश को लूट रहे थे, तब तुमने बोला कोएलिशन धर्मा।
जब आईएसआई बम फोड़ रहा था यार, तब तुमने बोला सैफरन टेरर। ये आईएसआई बम फोड़ रहा, नाम क्या दिया? Saffron terror. कसाब को क्या बोला तुमने? वो तो हिंदुस्तानी, क्योंकि उसने कलावा बांधा था, आप तो जानते कितना हिंदुस्तानी था। आरएसएस टेरर फैलाती, ये भी आपने बोला। मैं कहा अब आपने नया नाम दे दिया, क्या क्या? अलायंस धर्मा। मैं कहा यार गजब हो, मतलब तुम अपनी पार्टी को कैनिबलाइज करके अलायंस धर्मा की बात कर रहे हो। मैं कहा तुम तो दानवीर करण का रिइंकार्नेशन हो, तो राहुल गांधी जी का नाम बदल के करण रख दो, करण गांधी, क्योंकि ये या तो वो दानवीर वो थे करण, अब या राहुल गांधी जी है। क्योंकि भाई तुम अपनी पार्टी का स्वाहा करके, अपनी पार्टी का नाश करके तुम क्या कर रहे हो? तुम बाकियों को खड़ा कर रहे हो। और हुआ क्या? अखिलेश भैया ने तुम्हें सत्रह सीटें दे दी। अरे राहुल गांधी जी, इससे अच्छा अकेले लड़ लेते, इज्जत तो बचती कम से कम। आज मैं आपके हर प्रवक्ता से पूछता हूं, तुम जीतोगे कहां से? नंबर गिनाओ। आपका हर प्रवक्ता की सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती है, एक प्रवक्ता के पास अवसर नहीं, क्योंकि Rahul ji mathematics is the most accurate science. आप क्या जवाब देंगे हमें? <laughs> वोट सबके पास है। अच्छा ये मुनव्वर राना, अच्छा ये तो निकल ही लिए। ये कह रहे थे कि मैं, इनकी शायद मृत्यु हो गई है मुनव्वर राना की। ये कह रहे थे मैं भारत छोड़ के निकलूंगा अगर मोदी फिर आ गया। राणा जी तो मुझे लगता मोदी जी आने वाले तो पूरा ही निकल लिए। अब चलिए जो प्रभु की इच्छा, उसमें हम कुछ नहीं बोलते। तो सर यहाँ पे आप देखिए तो ये कांग्रेस की दुर्दशा हो गई है। और मैं आपको बताऊं एक बड़ा इंटरेस्टिंग, एक बड़ा इंटरेस्टिंग समन्वय मैं आपको बताऊं, आजकल राजनीति में आजकल नई हवा चली है। अब कहते हैं तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार है ना, तो अब लोग नो मैं जब हम्म, लोग कहने लगे आज तेलंगाना में रेवंत रेड्डी के <laughs> बच्चों की जाल <laughs> बच्चे की जान लोग क्या मैं अच्छा ये लोग कह रहे हैं श्री सर आजकल कह रहे हैं कि तेलंगाना में रेवंत रेड्डी की सरकार है। ये मैंने एक चेंज देखा है, क्या ये कहीं और इशारा तो नहीं कर रहा कुछ कुछ इधर उधर इधर उधर, मतलब कांग्रेस की सरकार नहीं है, रेवंत रेड्डी की सरकार है। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, कांग्रेस की सरकार होनी चाहिए, रेवंत रेड्डी की सरकार। अब ये रेवंत रेड्डी तो है तो ये संघ के है, तो ये भाजपा के कैडर, काडर के व्यक्ति है, तो कहीं कुछ मतलब एक और जोर का झटका धीरे से तो नहीं लगने वाला चुनाव के बाद। देखिए कर्नाटका में तो लगना ही लगना है, हिमाचल में छह एमएलए निकल चुके हैं, अब यहाँ तेलंगाना में क्या होगा पता नहीं। अब मुझे लगता है कि अगली बार राहुल भैया अगले चुनाव तक संन्यास ले लेंगे, बोलेंगे भाई अब मैं हिमालय में जा रहा हूँ, नहीं सॉरी थाईलैंड के पहाड़ों पे जा रहा हूँ, हिमालय में नहीं थाईलैंड के पहाड़ों पे जाऊंगा, अपनी पूजा, आराधना और साधना करने। अब किस चीज की है वही जाने, हम हम उस पर नहीं जाएंगे। तो मतलब ये परिस्थिति है कांग्रेस की आज सिट्टी पिटनी किट्टी गुम है सर, कोई जवाब नहीं दे पा रहा कांग्रेस क्या करेगा। मैंने यार कांग्रेस के पचास सीटें दिख रही है, नहीं नहीं ये सारे नंबर गलत है, सारे नंबर गलत है। मेरे को तो वो गाना याद आया, आपने सुना वो गाना, दुनिया पागल है या फिर मैं दीवाना, बड़े मियाँ दीवाने ऐसे न बनो, मेरा कांग्रेस वाले दीवाने ऐसे न बनो। अरे भैया सबका ही नंबर खराब है क्या, सबका सिटिया गुमपिट हो गई है क्या? अरे कुछ तो इज्जत रखिए ना हमारी। मतलब हम हम चलो भाई, तो तुमने हमें बोल दिए भाजपा वाले हैं, ये भाजपा, मैंने कहा पूरी दुनिया भाजपा वाली है क्या? सारे Poll of Polls बोल रहे हैं नहीं we will do much better. मैंने कहा what is much better, पचपन सीट, साठ सीट, मतलब तुम तो वो पार्टी है जो कॉन्सलेशन प्राइज में कहते हो कि हम लास्ट में आएंगे कॉन्सलेशन प्राइज लेने, तुम्हें तो पार्टिसिपेटरी सर्टिफिकेट मिलेगा। <laughs> देखिए आप लोग ही ठीक नहीं <laughs> और आपको एक और बात बताऊं, अरे इनका तो हाल बुरा है, हाय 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 हाय, इनका तो सचिन भाई हाल बुरा। और आपको एक और बात बताऊं, आज अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी डांट लगाई है, बोला ये जो तुम ईवीएम को लेके आ रहे हो ना, वीवीपैट को लेके आ रहे हो, ये सिस्टमों को खराब करने की कोशिश मत करो, ऐसा कुछ नहीं है, निकलो से फट। सुप्रीम कोर्ट ने आज भगा दिया, निकलो से, बकवास बंद करो ये सब। सर क्या मैं बताऊं, कांग्रेस वाले बेचारे आजकल ऐसे ना, मतलब आप देखिए, अगर आप एक नई कुल्फी खोले कॉर्नेटो की, या कॉर्नेटो की, उसको दिल्ली की गर्मी में रखिए ऐसे हाथ में, कैसे पिघलेगी? टिक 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 टिक। कांग्रेस के लोग ऐसे आजकल टीवी डिबेटों में पिघल रहे हैं। मुझे बेचारों में बड़ा तरस आता, बड़ी हतोत्साह, हत, बड़े हतोत्साहित लगते हैं हमारे मित्र, पर क्या करें, राहुल भैया है तो सब कुछ मुमकिन है। और हाँ, राहुल गांधी बनेंगे प्रधानमंत्री, अब ये कब बनेंगे हमें नहीं पता। आज तो कोई टीवी एंकर कह रहे थे, कह रहे थे कोई बात नहीं है अभी राहुल भैया को बोला दस एक साल और तैयारी कर लो, पैंसठ की उम्र में ट्राई मार लेना, दस साल तो तब भी बाकी। <laughs> तो मतलब हाल बेहाल, कुंबा खराब, आगे का पता नहीं, आगे कुआं पीछे खाई। मुझे ये समझ तो जाए तो जाए कहाँ। वो कहते हैं ना, कांग्रेस की विडंबना वो है, सांप के मुंह में छुछुंदर, ना निगलते बने ना उगलते बने। और ये कौन है? ये है गांधी परिवार। गांधी परिवार जब तक है, मैं कह रहा हूँ मोदी जी अगर ये साढ़े तीन सौ सीट का भी अंक लाए ना सर, कल को साढ़े तीन सौ भी पार कर ले अब खुद से, मुझे हैरानी नहीं होगी। राहुल भैया अमर रहे, मैं तो खुद बोलता राहुल भैया अमर रहे। राहुल भैया बहुत काम के व्यक्ति है, वो बिल्कुल लगे रहे ऐसी तरह से, और धीरे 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 नेता निकलते रहे, निकलते रहे, निकलते रहे, भाजपा बढ़ती रहे, बनती रहे, बनती रहे। और कांग्रेस वालों, तुम एक चीज बता दो, ये जो तुम आरोप लगाते हो ना वॉशिंग मशीन का, भाजपा वॉशिंग मशीन है गया, ईडी का केस गया, मैं उन्हें एक ही चीज कहता हूँ, मैं तो यार देखो, अगर ईडी ने किसी पे एफआईआर डाल दिया, किसी की प्रॉपर्टी अटैच कर ली, अब ईडी रिलीज नहीं कर सकती, ये केस हटाने का काम करता है न्यायालय।
कोर्ट। तो मतलब तुम्हारे कहने का मतलब है कि क्या भारत के कोर्ट वॉशिंग मशीन है? ध्यान से बोलिएगा अगली बार प्रवक्ताओं और कांग्रेस वालों, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ना लग जाए, क्योंकि तुम ये ईडी पे निशाना नहीं लगा रहे हो, अब ये तुम सीधा सीधा कोर्ट पे निशाना लगा रहे हो, क्योंकि केस हटाने की पावर, प्रॉपर्टी को रिलीज करने की पावर तो कोर्ट के पास है, ईडी के पास तो है नहीं। ईडी ने तो पकड़ लिया, छोड़ने का पावर ईडी के पास नहीं है। अगर तुमने ये अगली बार आरोप लगा तो तुम सीधा सीधा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर रहे हो, जिसपे <laughs> जिसपे तुम्हें पूरे पूरी सजा मिलेगी। और तुम्हारे, अच्छा हाँ, अरे सर एक चीज तो भूल गया, हाय, हाय, हाय। अब ये आम आदमी पार्टी का ग्राफ क्या है? एक, दो या तीन सीट, एक, दो या तीन सीट, कोई एक कह रहा कोई दो कह रहा, तो दो सीट मानिए, तो दो सीट जीतने वाले केजरीवाल से डरता है मोदी। 333 सीट जीतने वाला मोदी डर रहा दो सीट जीतने वाला, संभवतः जीतने वाले केजरीवाल से। केजरीवाल को इसने जेल में रखा क्योंकि मोदी मोदी जी को लगा ये दो सीट जीत गया तो मेरी तो सत्ता हिल जाएगी। मोदी जी इतना डरते हैं केजरीवाल से, पूछिए मत। मैं आपको बता रहा हूं, अगर कोई हाइप हो, अगर कोई चीज को ओवर मार्केट किया जाए, अगर किसी चीज का हवा बढ़ाया जाए, वो है केजरीवाल। दो सीट है सर, मैं पंजाब और दिल्ली मिलके कह रहा हूँ, दिल्ली में कांग्रेस के साथ टाई अप कर लिए तब कह रहा हूँ, अधिकतर पोल कह रहे दिल्ली में सारी सीटें भाजपा ले जाएगी, तो पंजाब में एक दो ही निकाल लेंगे। दो तीन सीटों वाली पार्टी से कौन डरता है? मोदी जी डरते हैं। 333 वाला तीन से डरता। अब तीन अपॉन तीन सौ तैंतीस कितना होता? पॉइंट वन, वन से वन से कम, लेस देन पॉइंट नाइन है, पॉइंट नाइन से डरता है मोदी।
हम्म।
ये नया आज जुमला मैंने पॉइंट कर दिया, पॉइंट नाइन से डरता है मोदी। केजरीवाल जी आप महान, आप जबरदस्त हो सर, हम मान गए सर जी आपको। प्रोपेगेंडा के बादशाह जोसेफ गोबल्स को आपसे लेसन लेने चाहिए। अगर जोसेफ गोबल्स जिंदा होता तो आपके चरणों में लेट के अष्टांग प्रणाम करता, कहता गुरु जी आप कहाँ थे, पहले मिल गए होते तो हिटलर बहुत कामयाब हो जाता। जबरदस्त हो केजरीवाल जी, जबरदस्त, मान गए सर आप। <laughs> जी।
सुमित जी, आपने कांग्रेस को वर्णन करते हुए एक बहुत ही सुंदर शब्द प्रयोग किया, हतोत्साहित। हत यानी कि मरने का, उत्साहित यानी somebody who looks forward to die। आप लोगों को महाभारत का एक बहुत मशहूर फ्रेज याद होगा, अश्वत्थामा हतः इति कुंजरा। तो धर्म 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 से आ, उनको झूठ बोलने को कृष्ण जी कहते हैं कि आप झूठ बोलिए, लेकिन वो बोलते हैं मैं झूठ नहीं बोल सकता। तो बोले ठीक है, हम एक हाथी को नाम लगाते हैं अश्वत्थामा और उस हाथी को मार देते हैं।
अश्वत्थामा, हाँ।
तो जब वो होते हैं तो आप इसको प्रणव जोर से बोलिए कि अश्वत्थामा हाथा, देन वो बोलते हैं नहीं नहीं नहीं, उसके साथ मैं इति कुंजरा बोले बोलूंगा, यानी कि यह एक एलिफेंट है जो मर रहा है। लेकिन जब वो इति शंख कहेंगे, कुंजरा कहेंगे ना, तब वो ये शंख बजा देते हैं।
हम्म।
<laughs> नहीं, कृष्ण जी शंख बजा देते हैं। <laughs> तो सामने खड़े हैं द्रोण। द्रोण को अपने बेटे से बहुत ही प्रेम था, अश्वत्थामा हता।
हम्म।
तो अब ये अब ये रुक गए वो, तो बस अर्जुन ने बाण चलाई और वो वहाँ गुजर गए। तो इसीलिए अश्वत्थामा ने शपथ लिया कि मैं पूरे पांडवों को खत्म करके ही रहूँगा। और माना जाता है जिस तरह से हनुमान आज भी जीवित है, अश्वत्थामा भी आज भी जीवित है।
जी। अश्वत्थामा अश्वत्थामा आज भी जीवित है। और ये आप देखिए जो हिंदू मैथोलॉजी है और जो हमारे चीजें, ये ये उन्हें माना जाता है ये शांग्रीला में रहते हैं, जो वैली है हिमालय में कहीं है जहाँ आदमी एज नहीं होता। माओ क्यों अटैक कर रहा था इंडिया पे? माओ को यकीन था शंग्रीला पे। माओ को लगता था अगर उसके हाथ शंग्रीला लग गई तो माओ मरेगा नहीं। और शायद शी जिनपिंग को भी माओ की भूत आके ये बोल गया यहाँ शंग्रीला है, वहाँ कुछ ऐसा फूल कोई ऐसा पत्ती मिलेगी तो मरेगा नहीं। तो माओ का इंटरेस्ट बेसिकली जो इंडिया में था और हिमालय में था वो एक पानी था और शंग्रीला था। वो शंग्रीला को ढूंढना चाहता था, वो कहाँ है, क्या मैं अमर हो सकता हूँ, ये ये वास्तविकता है सर। तो ये जो हमारे इतिहास की ताकत है जिसको देख के दुनिया पागल और बावली हो रही है, और हमारे नेता क्या कर रहे हैं, आतिशी मरलेना जी, वो जाके अष्टमी से एक दिन पहले और उसी मंदिर में हिंदुओं के वो लगे होंगे, हम कंजक लगाते हैं ना, कंजक रखी है, व्रत रखे हैं, मन्नतें मांगी है, अखंड जोत जल रही है। कई लोगों ना मंदिर में अखंड जोत जलाते हैं, अखंड जोत जल रही है, सब नारियल है, हमने कलश की स्थापना की है। जब ये परम पर्व चल रहा है, उसी परम पर्व के पराकाष्ठा से पहले जब वो अष्टमी में खत्म होने वाला, हम काल रात्रि के दिन उसको ध्वस्त कर देंगे। काल रात्रि के, काल सप्तमी के दिन हम उसको ध्वस्त कर देंगे। ये हमारा मिशन है जी। अब आप बताइए, ये अपने आप को हिंदू कहते हैं, अपने आप को हिंदूवादी कहते हैं, ये हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे, ये हर जगह रामायण का पाठ करेंगे, इसीलिए तो राम मंदिर नहीं गए ना सर। देखिए ये ये है दिल का चोर। राम मंदिर क्यों नहीं गए? इसीलिए नहीं गए ना। अच्छा चलो, तब भाजपा का इवेंट था, अब भी भाजपा का इवेंट चल रहा है क्या? अब भी वहाँ भाजपा के नेता बैठे क्या? अब किसने रोका? तब तो भाजपा का इवेंट था जबकि था नहीं, अब किसने रोका, अब क्यों नहीं गए? ये मंदिर तोड़ने वोड़ने वाला ये सब समझ आ रहा है। और वक्फ बोर्ड को सौ करोड़ रुपए डाले, मात्र सौ करोड़ रुपए अपने टेन्योर में। अब आप बताइए क्या बोलेंगे आप इसको? This is all तुष्टिकरण ना, अपीजमेंट, सीधी सीधी बात है, अपीजमेंट है। मतलब ये अपने आप को इनका मुझे लगता है जब से केजरीवाल जी जेल के अंदर है, परत दर परत इनका जो मुखौटा है ना उसकी परतें टूट रही है। You know it is breaking in layers and fragments. हर दिन ये परत टूटी, ये परत टूटी, ये परत टूटी, ये परत टूटी। तो इनकी कहानी वही है सर, अंदर आपका और लोगों, दिल्ली के लोगों को आपका असली चेहरा दिखाई दे रहा कि यार ये लोग थे, ये लोग, ये लोग देख रहे। और एक और बात आपको बताऊँ, केजरीवाल किसी पॉलिटिकल स्कैंडल या पॉलिटिकल आरोप पे अंदर नहीं है।
देखिए, आप इंदिरा गांधी की बात करें, बड़े बड़े नेताओं की, जेपी की बात करें, लोहिया की बात करें, वो पॉलिटिकल कारणों के कारण अंदर थे। वाजपेयी जी पॉलिटिकल रीजंस के अंदर जेल में गए, नेहरू भी पॉलिटिकल रीजंस के कारण जेल में गए, पर यहाँ एक महानुभाव है जो हज़ारों करोड़ के स्कैम लेके जेल गए। फ़र्क है, मार्टियर ना बनाइए, शहीद का दर्जा नहीं दीजिए, वो राजनीतिक कारणों के कारण। तिलक की बात करें, लोहिया की बात करें, नेहरू की बात करें, इंदिरा जी की बात करें, वो पॉलिटिकल कारणों के कारण जेल गए। वाजपेयी जी पॉलिटिकल कारणों के कारण जेल, आप किस लिए जेल गए? आप घोटालों के कारण जेल गए हैं। आप जेल कोई धर्म कर्म का काम करके नहीं गए, हज़ारों करोड़ के घोटाले हैं सर जी आपके ऊपर, इसलिए आप अंदर हो। तो आप ना अपनी तुलना इन बड़े बड़े दिग्गज नेताओं से ना करें। और केजरीवाल जी को तो एक और चोट लग गई सर, मतलब नहीं लगी है, मतलब चोट हुई है उनपे। वो ये है कि पहले केजरीवाल जी क्या कहते थे, वो आची कहती मैं गई थी मिलने, तो वहाँ से सर जी ने ना फरमान दिया। अब फरमान क्या होता था, ये कागज़ का, फिर वो सुनीता जी पढ़ती थी। उन्होंने कहा मेरी आत्मा तुम्हारे साथ है, मेरा शरीर जेल में है, अपने आसपास देखो मैं तुम्हें मिलूँगा। तो वो तो ये ईडी वाले परेशान हो गए, कह रहा यार ये कहाँ से लिखते हैं, कहाँ से पढ़ते हैं बाबा, हम तो पेपर कलम दिए नहीं कुछ भी। अब क्या कर दिया केजरीवाल जी से, जिसको भी मानना है, बीच बीच में गिलास का वॉल है, इधर फ़ोन है उधर फ़ोन है, करो बात। अब तब से आपने देखोगे जब से वो गिलास फ़ोन और फ़ोन और गिलास वॉल का प्रावधान किया, जेल से फरमान ही नहीं आ रहे। अब फरमान दीजिएगा कैसे, फिजिकली तो मिलता नहीं। <laughs> तो या, कल भगवंत मान जी गए, कहता यार ये केजरीवाल जी के साथ तुमने अच्छा नहीं किया, उनको आपने एज टेररिस्ट ट्रीट किया। भगवंत मान जी कहता उन्हें मूलभूत सुविधाएँ नहीं मिल रही। सर मैं ये पूछता हूँ, अगर उन्हें मूलभूत सुविधाएँ नहीं मिल रही है तो ऐसे में जब उनसे बात फ़ोन पे हो रही है, वो कागज़ नहीं है, पर्चा नहीं है, तो ऐसे में क्या दिल्ली का शासन प्रशासन चला पाएँगे? क्या ऐसे में एलजी साहब को उनकी गवर्नमेंट को बर्खास्त नहीं करना चाहिए? क्या प्रेसिडेंट रूल नहीं लगना चाहिए? क्या जो प्रधानमंत्री के पास, जो सॉरी मुख्यमंत्री के पास पेन कागज़ नहीं है, जो किसी से हाथ नहीं मिला सकता, जो किसी से मिल नहीं सकता, वो दिल्ली का शासन कैसे चलाएगा? ये तो बताइए, कैसे चलाएगा शासन? अरे ये मज़ाक हो गया क्या दिल्ली का शासन? मतलब आपके पेन नहीं, कॉपी नहीं, आप फ़ोन से किसी से बात करते तो शासन कैसे चलाइएगा? ये दस्तखत कैसे करेंगे? मतलब फिर ये, फिर तो यही हो गई, फिर तो फिर तो ऐसा हो गया ना, कोई भी कोई भी चुन चुन के आ जाओ, कल को मेरे को खड़ा कर दो, बोलो सुमित भाई चलाएँगे कल से शासन। ऐसे थोड़ी है, मेरे को थोड़ी ना वोट मिला, जिसको वोट मिला वो चलाएगा या नहीं चलाएगा? बोले ये मेरे मामा जी चलाएँगे, चाचा जी चलाएँगे, ये बुआ जी चलाएँगी, चचेरा भाई चलाएगा, ये कजिन सिस्टर चलाएगी, ऐसे थोड़ी है। मतलब ये ये शासन ना हो गया, मतलब वो हो गया गोलगप्पे बट रहे हैं यहाँ पे, कोई भी बांट रहा भाई, कोई भी खा लो, कौन सा आएगा, मीठे पानी वाला, खट्टे पानी वाला, मिक्स पानी वाला दूँ, बूंदी डालू, आलू डालू, चना डालू, कौन सा चाहिए पसंद? मतलब शासन की भी गोलगप्पे बना दी, रेवड़ियाँ बना दी। अरे ये कोई बात है केजरीवाल जी, आपको तुरंत रिजाइन करना चाहिए सर, ये बहुत गलत है। आपको पेन पेपर नहीं दिया रहा तब से फरमान भी नहीं आ रहे। आपके जेल से जो हमारे फरमान आते थे वो फरमान आने भी बंद हो गए हैं। और ये चीज सबको समझना चाहिए, श्रीमान केजरीवाल जी घोटालों के लिए जेल में, किसी राजनीतिक कारण या आंदोलन के लिए जेल में नहीं है। जो हमारे महान नेता रहे हैं जेल में, वो राजनीतिक कारण या आंदोलनों के कारण रहे हैं, घोटालों के कारण नहीं। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया सुमित जी। आप लेते हैं थोड़े प्रश्न, हमारे कई प्रश्न हैं आज।
जी।
पहला प्रश्न पूछ रहे हैं Vijay Kumar Srivastava ji, Sumit sir, opinion polls are an indication of the end AAP and Congress. नमस्कार।
जो प्रभु की इच्छा, जय सिया राम, ये तो सब प्रभु की माया है, कहीं धूप कहीं छाया है। जो प्रभु की इच्छा होती है प्रबल हो जाती है मेरे भाई। आप और हम कौन होते हैं? हम तो निमित्त मात्र हैं। जनता में जनार्दन रहता और जनार्दन में नारायण। जब नारायण रुष्ट होते तो एग्जिट पोलों के परिणाम कुछ ऐसे दिखते हैं।
Next one please. Kartik Viswanathan ji पूछ रहे हैं, who is bearing the fees of Abhishek Manu Singhvi fighting for Kejriwal? Kejriwal.
अरे क्या बात, क्या बात कर रहे कार्तिक जी, आम आदमी पार्टी दे रही है ना पैसा, आम आदमी पार्टी पैसा दे रही है ना, टेंशन क्या है? केजरीवाल तो दे नहीं सकते, आम आदमी पार्टी पैसा दे रही है साहब। अच्छी केजरीवाल जी की अरे sir बड़ी फीस है उनकी वजह से,
Kartik ji, माना जाता है, हाँ माना जाता है कुछ पांच छह घोटालों में हर एक में हजार करोड़ का भी स्कैम है, मिनिमम मिनिमम।
क्या फर्क पड़ता है?
जब जल बोर्ड आ रहा है ना अगला, नेक्स्ट वन is जल बोर्ड।
लोग कह रहे हैं सर तेईस हजार करोड़ का घोटाला जल बोर्ड का, ऐसा सुनने में आया।
वाह वाह।
तभी तो राघव चड्ढा जी वापस नहीं आ रहे, हमारे मित्र राघव चड्ढा वापस नहीं आ रहे। लंदन में सेटल, गुड प्लेस है, coffee, coffee on on the London Bridge, है? I'm having coffee. Do you mind some tea with milk and sugar? Let me add a little bit of lime to it.
<laughs> मैग्नेट मैग्नेट रंगा जी पूछ रहे हैं, PGurus had a hangout with Savio where details of the Modi government achievement were mentioned.
बड़े, बड़े, बड़े लोग बड़ी बात है सर।
Amazing. Why no publicity by BJP? How many more seats BJP would win with proper publicity? Sir जी एक बहुत ही बड़े खुलासे हुए थे एक घंटा पहले, सैवियो और अमित जी आए थे, अमित बगारिया, और माइंड बॉगलिंग, बस यही कह सकता हूं कि इतने इंफॉर्मेशन बाहर आया है उससे कि कहां कहां तरक्की की गई मोदी सरकार द्वारा, कितने जगहों पर फर्जी चीजों को निकाल दिया गया।
जी। जी।
और वो कह रहे थे कि 24 घंटों में जब पता चलता है, मानो एक आधार कार्ड पर गलत है, आधार नहीं कोई कोई एक राशन कार्ड गलत है, 24 घंटों में उसको काट दिया जाता है, 24 घंटों में। तो इमीडिएट इमीडिएट एक्शन हो रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा।
तो एक ऐसे बहुत लोगों की अब क्या बोले, जल रही है, <laughs> जलन है।
<laughs>
<laughs> कहां पर नहीं बोलूंगा।
बरनौल की आवश्यकता है, बरनौल की आवश्यकता है।
<laughs> नहीं, वो वो जगह पर बरनाल शायद काम ना करे। <laughs> नेक्स्ट वन, हिमांशु चोपड़ा पूछ रहे हैं, नमस्ते P Gurus, don't you think that freebie culture started by AAP will remain prevalent irrespective of survival, non-survival of AK, because many uneducated and poor people will still vote AAP?
देखिए ये धारणा गलत है चोपड़ा जी, मैं आपको बताऊँ, भारत का जो नागरिक है ना, हमारे यहाँ क्या होता है, आप हमें देखिए, हम दो लोगों के लिए बहुत ध्यान रखते हैं, एक हमारे माता पिता और एक हमारे बच्चे। देखिए माता पिता आपके हो मेरे हो किसी की वो ढलता हुआ सूर्य है, उसकी सेवा करनी होती है, पर जो बच्चे हैं वो फ्यूचर है। तो आज मुझे बताइए कौन सा ऐसा माता पिता हो, पढ़े लिखे से पढ़ा लिखा, अनपढ़ से अनपढ़, जिसे ये नहीं दिख रहा कि मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो सुरक्षा है, मोदी है तो संभावना है। आप किसी को 200 बिजली के यूनिट और कुछ सोलह हजार लीटर पानी देके एक बार दो बार वोट तो डलवा लेंगे, पर जब वो अपने आसपास देखता है, जब अपने आप वो तरक्की देखता है, तो उसे लगता है यार मोदी का विकल्प कोई नहीं है। अब जो फ्री बिजली की व्यवस्था थी सर, तो उसमें तो मोदी जी ने बोल दिया करोड़ों लोगों के छतों पे सोलर पैनल लगेगा, आपका बिजली का बिल जीरो किया जाएगा और बिजली बेचने का काम करोगे नेशनल ग्रिड में बना के। और पानी की भी कोई ऐसी व्यवस्था की जा रही है, अब 18 करोड़ लोग को, लोगों को पानी का नलके से साफ पानी मिल रहा है, जल मिल रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि ये रेडियो के कल्चर में आप, ये प्रशांत किशोर का आइडिया था जो केजरीवाल ने चलाया, ऐसे आइडिया होते it's like a cheat code, एक बार दो बार चल जाता, इन, इन पे सत्ता ही नहीं बनती। ये जो फ्री बिजली पानी लेके तो केजरीवाल दुनिया में हर जगह घूमे, कहाँ जीते? यूपी में तो निन्यानवे परसेंट सीटों पे जमानत जब्त हुई ना, गए थे फ्री बिजली पानी केजरीवाल मॉडल लेके। मैं तो उनसे यही पूछा टीवी डिबेट में, कहाँ चला फ्री बिजली मॉडल पानी मॉडल एक्सेप्ट दिल्ली? मुझे बताओ, अगर तुम्हारे मॉडल में इतना दम है, यूपी में क्यों नहीं चलता? यूपी में गरीब नहीं है क्या है? बिल्कुल है, यूपी में जरूरत नहीं है फ्री की है, पर यूपी के व्यक्ति को पता मुझे वोट कहाँ देना, वो झांसों में नहीं पड़ता। दिल्ली का व्यक्ति भी एक बार पड़ गया, अब नहीं पड़ेगा। ये एक बार आपने लोग को बेवकूफ बनाया, अगली बार कोई नहीं बनने वाला साहब।
श्रीनिवास विठला पूछ रहे हैं, will NDA majority will have a majority in RS Rajya Sabha?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी सर, हाँ जी sir, it's already there, it's already there.
Next one please. Shashi Bhushan ji पूछ रहे हैं, what happens if Rahul Gandhi starts Thai Jodo Yatra? नहीं, ये बहुत ही बहुत ही मिस्चीवस है।
What
थाई का एक और भी इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं।
देखिए, देखिए हमारे राहुल गांधी जी बेचारे, अब देखिए ये बड़े अच्छे स्वभाव के व्यक्ति हैं, ये इनको, इनको यार कहाँ घुमाते, कभी दाढ़ी बढ़वाते हो, कभी जे एंड के में पैदल घुमाते हो, कभी हिमाचल घुमाते हो, कभी साउथ घुमाते हो। अब ये टी शर्ट और जीन पहन पहन के घूम रहे हैं, घूम रहे हैं, घूम रहे हैं। अब देखो इनके बस की राजनीति है नहीं, ये राजनीति वाजनीति के लिए बने नहीं है। हाँ, राहुल गांधी जी अगर मेरा माने तो राहुल गांधी जी बहुत अच्छे एक्टर बन सकते थे। मैं आपको कह रहा हूँ नॉर्थ के रजनीकांत बन सकते थे, एक्टिंग पूरी जबरदस्त आती है इनको, पूरा गेटअप वेटअप कर लेते, सब दाढ़ी वाड़ी भी रियल लगा लेते। अगर ये नॉर्थ में बनते ना, रजनीकांत जी को टक्कर दे देते ये नॉर्थ में। तो देखिए हर एक के बस का हर कोई काम नहीं है। मैं अब भी कहता हूँ इन्हें, अब भी ज्यादा उम्र नहीं है, देखिए रजनीकांत जी अब भी एक्टर है, अच्छे खासे चल रहे हैं खैर। तो राहुल गांधी जी अब एक्टिंग वैक्टिंग में अपना कैरियर बनाइए, ये छोड़िए राजनीति वाजनीति, ये नहीं चलेगा आप पे। ये जोड़ो तोड़ो यात्राएं करके वो पीछे टैक्सी वालों के तो अब तक पैसे नहीं दिए जिनकी टैक्सियां लगवाई थी, वो बस वालों को पेमेंट नहीं करी, वो रोज आते राहुल भैया पैसे तो दे दो। राहुल गांधी जी ये बात अच्छी बात नहीं, इनकी पेमेंट तो दीजिए। आपको क्या कमी है बताइए, आपके इतने बड़े बड़े दिग्गज हैं, आपके एक एक नेता के पांच पांच सौ करोड़ का कैश मिलता है। अरे गरीब लोगों का दो लाख डेढ़ लाख रोक के काहे बैठे हो राहुल भैया, हम तो आपसे निवेदन करेंगे छोड़ दीजिए। पांच पांच सौ करोड़ कैश मिलता है एक नेता के यहाँ, बताओ कितना, किसी की डेढ़ लाख किसी की दो लाख पेमेंट दे दो गरीब लोग को यार, क्यों रोक रहे हो?
Next one, up and up पूछ रहे हैं, how many of the opposition people will be taking Mudra Yojana loans from BJP after the elections?
मेरे को लगता है सबको लेना पड़ेगा। <laughs> सबको लेना पड़ेगा, क्योंकि भाई इसके बाद तो चौंतीस की तैयारी करनी है। आप मेरी बात मानिए, उनतीस की तैयारी नहीं, इसके बाद सीधे सीधे चौंतीस की तैयारी होगी। और चौंतीस के लिए दस साल है, तो मतलब कुछ तब तक दाल रोटी की कुछ तो व्यवस्था करनी पड़ेगी। हाँ, आप अप एंड अप जी ये भूल गए, अगर ईडी, अगर करण अर्जुन के शिकंजे से बाहर रहे तो, करण अर्जुन जानते हैं ना, ईडी और सीबीआई, अगर करण अर्जुन नहीं आए तो मुद्रा लोन की आवश्यकता चाहिए होगी, अगर नहीं तो करण अर्जुन आए फिर तो सरकारी खाने की व्यवस्था हो जाती, मुद्रा लोन की आवश्यकता नहीं पड़ती।
Next one please. Ashish Agarwal ji, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। उस्ताद पीटूदीन खान चंचल जी पूछ रहे हैं, क्या आपको लगता है कि जिहादी की, जिहादी जो झूठ, आ, हैंडल चला रहे हैं सोशित, सोशल मीडिया में और राजपूत, हाँ सॉरी, राजपूत भाजपा में ना, नाराज, आप, आप पढ़िए ना, I can't read it properly.
हाँ, Rajput भाजपा से नाराज हैं, जैसे आ, मुहिम चलाई जा रही है उन्हें जमीन पे असर दिख रहा है, ये भाजपा की सीटें काट सकती है।
हाँ
देखिए उस्ताद जी, ये कुछ चीजें चलाई गई है, ये सारा मामला सेटल हो गया है, कोई ऐसे नहीं है, राजपूत उतने ही हिंदू है, उतने ही भारतीय जितने आप और हम हैं। और अब की बार कोई हिंदू कोई भारतीय के लिए विकल्प ना है, नहीं है भाजपा को ना वोट देने का, क्योंकि ये अगले हजार साल की तरक्की और उन्नति का नींव रखी जाएगी जो माननीय प्रधानमंत्री ने कहा। तो इसीलिए इसमें विकल्प नहीं है कि आप वोट ना दे। ये सब चीजें धारणाएं जिहादियों के हैंडल, पाकिस्तान के हैंडल, इधर उधर ये भान भान भ्रांतियां फैलाने की कोशिश करें, जमीन पे कोई ऐसा नहीं है, सारे जो भी कुछ भी छोटे मोटे जो भी तनाव थे वो सब सेटल हो गए, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, बट ये जो विपक्ष का खेमा ये कोशिश तो करेगा और उन्हें कोशिश करने का अधिकार है। उन, उन्होंने हमेशा यही तो किया, हिंदुओं को तोड़ने, तोड़ के ही तो उन्होंने राज, तो राज किया है। हिंदुओं को जोड़ने का तो कला उन्हें आती नहीं ना, अगर हिंदुओं को जोड़ने की कला आती तो अब ये हाल नहीं होते, खुद टूटे नहीं पड़े होते आज के डेट में।
बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट वन, शोभित सिंह जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। सर, मनोज तिवारी ने 2020 इलेक्शंस में अच्छा परफॉर्म नहीं किया, इस पर बीजेपी ने काफी नॉन परफॉर्मिंग एमपीज को टिकट नहीं दिया। ये I think Manoj Tiwari अपने दिल्ली के जो एक्टर है ना, वो बिहार से टिकट, हाँ भोजपुरी, हाँ, को टिकट नहीं दिया पर उन्हें दे दिया।
भोजपुरी, भोजपुरी, हाँ।
दिल्ली की जनता कहीं कन्हैया को वोट ना दे दे।
नहीं देखिए, जहां, जहां से तिवारी जी को टिकट मिला है, दिल्ली में करीब करीब ऐसा माना जाता है 16 से 17% जो जनसंख्या उन्हें पूर्वीय कहते हैं, they are from eastern UP, eastern Bihar. तो जो भोजपुरी बेल्ट है, आप जिसे मोटा मोटा कहेंगे, तो उस क्षेत्र से तिवारी जी को टिकट मिला जहां तिवारी जी का अच्छा खासा हैंडल है, अच्छा खासा होल्ड है। तो इस बेल्ट में कन्हैया तो उन्हें नहीं हरा पाएगा सर, ये ये मैं गारंटी देता हूँ, कन्हैया नहीं हरा पाएगा, टेंशन नहीं। हर टिकट सोच समझ के, हर समीकरण को ध्यान में रखते हुए दिया जाता है जी।
हे रे कन्हैया, किसको कहेगा तू मैया।
<laughs> ये ये हुई जेएनयू वाली है ना, डफली वाले, फातिमा की आजादी, इसकी आजादी, उसकी आजादी।
शंकर <laughs> शंकर वी के पूछ रहे हैं, Sumit ji, how come Vadra is considered for Amethi seat?
देखिए, ये बड़ी एक विचित्र घटना है, क्योंकि जब से वाड्रा जी ने बोल दिया कि मैं चुनाव लड़ूंगा और अमेठी से लड़ूंगा, परिवार में सन्नाटा छा गया। पूछे क्यों? यहाँ द्वंद चल रहा, द्वंद क्यों चल रहा है? मैं आपको शुरू से कह रहा हूँ, मेरा कोई भी वीडियो 3 साल पुराना उठा के देखिए। मैं आपको कह रहा हूँ कांग्रेस में 3 पावर सेंटर है, लड़ाई है राहुल गांधी की, प्रियंका गांधी और सोनिया गांधी की, इनमें आपस में ताकत की लड़ाई है। अब ये राहुल, अब ये वाड्रा जी थे, बीच में इधर उधर घूम रहे थे। अब वाड्रा जी पे देखिए फाइलें तो बहुत बनी पड़ी है, अब वो कब हरकत में आ जाए किसी को नहीं पता। तो वाड्रा जी सोच रहे हैं यार ये तो, ये तो कोई लड़ ही नहीं रहा, ये तो अपनी ट्रेडिशनल सीटें भी छोड़ रहे हैं, क्या मैं बहती गंगा में हाथ धुलूं, मैं ही जाके अमेठी या कहीं से खड़ा हो जाऊं ताकि मेरी भी कुछ राजनीतिक वर्चस्व तो बने, नहीं तो यही लगेगा प्रियंका जी का पति है, अपना वर्चस्व तो कुछ है नहीं, और अगर गलती वलती से जीत गया तो शायद मोदी जी मुझ पर थोड़ा रहम करम कर ले। ये फ्रस्ट्रेशन है वाड्रा की, जो अब किसी भी सूरत में खुद power, he wants to get the power by his own hands, not to hold on their reflected glory. उनके पावर के समीकरणों से अपनी शक्ति नहीं लेना चाहता, खुद जाके पावर को छूना चाहता। ये हताशा है, ये निराशा है, ये कौन, ये परिवार में टूट की जो अंदरूनी कलाई है, ये उस, उसके आप प्रतिबिंब देख रहे हैं सर जी।
अगला अगला प्रश्न।
श्रीनिवास विठल जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आपके सुपर स्टिकर को। और इसी के साथ हमारा आज का कार्यक्रम संपूर्ण होता है। कृपया आप इस चैनल को लाइक कीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो अवश्य कीजिएगा। सुमित जी, बस महादेव की आशीर्वाद चाहिए।
सर हमें तो पहले हमारे लोगों का आशीर्वाद चाहिए। लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन जरूर दबाना है, अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे जरूर शेयर करना है। आपको जानते क्यों, जिन भी लोगों के बारे में हमने बोला ना, वो अभी हमें रिपोर्ट करने वाले इस वीडियो के बाद ही। दबाओ दबाओ दबाओ, पी गुरु को दबाओ ताकि आगे ना जाए, आवाज ना निकले। भाई आप ही हमारे सहारा हो, इसको जरा लाइक करना और सब जगह व्हाट्सएप पे इधर उधर शेयर करना। ये आप काम तो कर ही सकते हैं हमारे लिए। और हाँ, जब भी आपकी वोटिंग डेट हो भाई साहब बहन जी, वोट देने जाना है। ये ना सोचे कि अब तीन सौ निन्यानवे तो आ गई, टेंशन कोई नहीं, वोट देने जाना, हर एक को जाना है। इसी के साथ मैं आपसे आज अपनी वाणी को पूर्ण विराम लेते हुए आपका आपसे आज्ञा चाहूंगा। भारत माता की जय, वंदे मातरम। और जाते जाते हर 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 महादेव।
महादेव।